कि है लो गाइज वेलकम माई यूटूब चैनल एकेड रिपेर्स 97-95 भी आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं कि हमारा जो चार्जिंग जैक होता है उसे कैसे निकाले हैं कि हमारे प्रिंट ना उखड़े हैं कुछ भाई हमारे कमेंट कर रहे हैं कि भाई हम चार्ज ये को लगने में दिक्कत होती है और लाइन धूलने में भी दिक्कत होती तो उसके बारे में आप तक जानेंगे सीखेंगे तो आस्खरते हो आपको आपको हमारी वीडिble और बैल आइकन बजाना न भूल लें जिस्से की हमारा जो भी वीडिव जो पहले प्लोट करें उस साड़े आठ सो पावर किये और इसको हमें साड़े तीन सो के टंपरेचर पर सेट करना है और इसकी एर जो है वो टू वा एक से दो के बीच में रखनी है जिससे की इधर उदर हीट ज्यादा ना फैले और कोई कंपोनेंट दूसरा ना उखड़े अगर इस इतने टंपरेचर नहीं उखड़ रहा तो इसमें हम टंपरेचर बढ़ाएंगे और वही रखेंगे तो आई यह वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो यह हमने रख ली पीसीवी जिससे हमें चार्जिंग जैक निकालना है और देखते हैं कितने टंपरेचर में मारा निंगलता है और कितने चार्जिंग जैक पर उसके बार हमें अपनी SMD मेसीन को स्टार्ट करना है और जब तक टंपरेचर ना आ जाया हमारा तब तक उसे हीट होने देना है और हाँ पीसीवी निकालने तो पहले एक तरफ बज़न रखने ना जिससे की इधर उदर ही ले ले ला तो यह हमारा कम से अब हम दस से 20 से टक टंपरेचर आने में लगता तो थाम टंपरेचर आचुका है अब हमें नीचे से देना उपर सभी दे सकते हैं उपर से बगल में जैक लगा हुआ है प्लास्टिक का यह जो सकता है इसलिए हम लीचे से जूप दे रहे है और जब तक हीड देंगे जब तो देखिये दोस्तों कैसे पिखल रहा है कि इतने पर नहीं गल रहा है तमप्रेचर पर तो हमें टमप्रेचर बढ़ा लेना है कि दोस्तों कितनी आजानी से निकल गया और हमारा कोई भी प्रिंट नहीं उखड़ा है अब हम इस एम्टी मसिंग को इदर रहे हैं देखो दोस्तों कोई भी प्रिंट अपनी जगे से नहीं उखड़ा है अब यह बहुत गरम है देखो दोस्तों सारे के सारे पॉइंट लगे हुए साड़े तिन सुपे नहीं निकला जैसे मैंने एर टमप्रेचर बढ़ाया तुरंत यह कंपोनेंट आटोमेटिक निकल गया लगए